कोरोना काल में सरकार ने वादा किया था, वादा डॉक्टरों से किया गया था कि आप पूरी जिम्मेदारी के साथ अपनी ड्यूटी करें, हम आपके साथ रहेंगे। लेकिन सच्चाई बिल्कुल विपरीत है। इस वक्त मैं जिस घर में मौजूद हूँ उस घर के मुखिया का नाम डॉक्टर Parmanand Kumar हैं, जो अब इस दुनिया में नहीं रहे। वह Patna के सदर अस्पताल में पदस्थापित थे और लोगों की सेवा करने के दौरान वह कोरोना के चपेट में आ गए और इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। इस वक्त हमारे साथ उनकी पत्नी और दो बेटे हैं। एक एक करके हम सबसे बात करेंगे। माँ जी, ये बताइए कि उनके मौत के बाद, डॉक्टर साहब के मौत के बाद अभी घर की स्थिति क्या है?
अभी तो घर की स्थिति बहुत ख़राब चल रही है। मैं सरकार से भी, सरकार भी वादा किए थे कि हम इतना पैसा देंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, लेकिन कुछ नहीं किए हैं। अभी तक न तो कोई मेरा पेंशन मिला है और न कोई प्रोत्साहन राशि मिला है। इसलिए मैं भुखमरी के कगार पर है। चार बच्चे हैं, उसके लिए मुझे बहुत तकलीफ़ भोगना पड़ रहा है। अब मुझे आशा, मैं आशा करती हूँ कि सरकार कुछ मदद करेंगे। और मेरा दो बच्चा था यहाँ पर, उसको भी नौकरी से हटा दिया गया है। चौदह साल नौकरी करने के बाद सरकार हटा दिए हैं और अभी ना तो एक पैसा दिया, ना तो हमको पेंशन दिए हैं अभी तक।
घर कैसे चल रहा? काफ़ी मुश्किल हो रही है घर चलाने में।
घर तो अभी मुश्किल से ही चल रहा है, कोई उपाय नहीं लगता है, क्योंकि मुखिया घर के थे डॉक्टर साहब और उनके जाने के बाद अभी कमाने वाला कोई नहीं मेरे यहाँ। कहे कि दोनों बच्चा को हटा दिया गया है तो बच्चा भी घर पर बैठा है। मैं सरकार से मत यही निवेदन करता हूँ कि हम मेरे नाम से जो नहीं पचास लाख जो मतलब प्रोत्साहन राशि के रूप में कहे थे, उसका भी कोई ज़िक्र नहीं हो रहा है और मैं भुखमरी के कगार पर है।
उनके बड़े बेटे हमारे साथ हैं। सर, ये बताइए, आप डेंटल डॉक्टर थे, आपकी नौकरी चली गई, कैसे गई?
ये तो जब हम लोग चौदह साल कॉन्ट्रैक्ट पे ही काम कर रहे थे, बाद में बीपीएससी हुई और उसमें कहाँ क्या हुआ, किस ढंग से हुआ और बगैर किसी हम लोगों को
आपके पापा का काफ़ी नाम फ्रेम था, सरकार के लिए उन्होंने काफ़ी कुछ किया, लेकिन अब दुख होता है कि सरकार आपके लिए कुछ नहीं कर रही है।
स्वाभाविक है दुख होगा, जिन्होंने कि अपने सेवा काल में कभी कोई छुट्टी नहीं लिया, कभी किसी तरह का छुट्टी नहीं दिया लिया है उन्होंने, और कोरोना काल में अपने सेवा करते हुए वो पॉजिटिव हुए थे और काफ़ी सरकारी सहयोग और उसके प्रयास से ही उनको पारस में एडमिट कराए थे। लगातार हम लोग प्रयास भी किए उनके जीवन को बचा सकें, लेकिन हम लोग इसमें सक्षम नहीं हो सके।
अब काफ़ी दुख हो रहा है, अब घर कैसे चलेगा? एक एक पैसे के लिए मोहताज हैं आप Bihar सरकार और केंद्र सरकार पे।
आप ये समझें कि Bihar सरकार के तरफ से घोषित जितने भी थे उसमें सिर्फ चार लाख रुपया हमें प्राप्त हुई। सेंट्रल गवर्नमेंट के तरफ से कोरोना वॉरियर के लिए प्रधानमंत्री के तरफ से जो घोषणा थी उसका कोई पता नहीं। यहाँ तक कि मेरे पिताजी के मरणोपरांत जो माँ का पेंशन होता है वो अभी तक हमें पेंशन भी इस्टेब्लिश नहीं किया गया है। आप एक लापरवाही का इंतहा देखिए कि अभी तक पेंशन भी इनका इस्टेब्लिश नहीं हुआ। जितने भी तरह की आर्थिक मदद होनी चाहिए थी Bihar सरकार के ज़रिए, जो कि कोरोना के फर्स्ट वॉरियर के लिए है, जिन्होंने इतना साल सेवा किया आपके Patna सदर का, सदर को कहाँ से किस ऊंचाई तक उन्होंने पहुँचाया, जहाँ की आज हर तरह का ऑपरेशन होता है, हर तरह का पेशेंट दिखाने आता है, उस अस्पताल के लिए उन्होंने बहुत प्रयास किया, लेकिन उन्हें हासिल कुछ भी नहीं हुआ। आज उनका परिवार सड़क पर आ चुका है।
उनके छोटे बेटे भी हमारे साथ हैं, उनसे भी बात करेंगे। ये बताइए, आप हमको बता रहे थे अब से कुछ ही देर पहले कि अभी तक Bihar का जो पोर्टल है उसमें भी उनका नाम नहीं चढ़ा है,
आ, उनकी मृत्यु पाँच आठ को हो गई और सोचिए कि उनका पोर्टल पे बारह तारीख बारह आठ को डिस्चार्ज दिखाया जा रहा है। उसके लिए हमने प्रयास बहुत किया कि उनके पोर्टल पे नाम चढ़ जाए, क्योंकि कागजी कार्रवाई में हमें बहुत जगह दिक्कत आएगी। प्रधान सचिव, DM Patna, civil surgeon Patna, ED राज्य स्वास्थ्य समिति, हर जगह हमने लिख करके दिया कि उनका कृपया पोर्टल पे सुधार किया जाए, लेकिन आज तक पोर्टल पे नाम नहीं चढ़ा, जिसके चलते मुख्यमंत्री का जो चार लाख रुपया था उसके लिए मुझे काफ़ी परेशान होना पड़ा। लास्ट में अभी बीस दिन पहले मुझे वो प्राप्त हुआ और इनकी लगभग जितनी भी कागजी कार्रवाई सब मैं ही कर रहा हूँ। पचास लाख का जो फॉर्म है वो हमने तीन बार जमा किया, दो बार तो बीच रास्ते से ही गायब हो गया, तीसरी बार डायरेक्ट हैंड टू हैंड हमने जा कर के राज्य स्वास्थ्य समिति में जमा किया तो का और उसके बाद क्या हो रहा है उसके साथ में आज तक कुछ पता नहीं है। हम लोग डेंटल डॉक्टर थे, चौदह साल वैशाली में काम किए। पिछले साल अचानक सरकार की एक लेटर निकाल दिए कि आप लोग कॉन्ट्रैक्ट से हट जाएं, और लगभग बहत्तर ऐसे दंत चिकित्सक जो विभिन्न क्षेत्र में कोरोना काल में काम कर रहे थे, वो सारे परिवार जितने हैं सब आज की डेट में सड़क पे हैं।
वो सब सड़क पे आ गए।
सभी की हालत भुखमरी के शिकार हो चुके हैं। सोचे कि कोरोना काल में डेंटल डॉक्टर जो मुंह से ही रिलेटेड काम करते हैं वो सब बंद है।
लेकिन एक बात बताइए, आपके फादर के जगह पर अनुकंपा के की स्थिति में आपको नौकरी दी जा सकती है?
अनुकंपा पे नौकरी दी जाती है। हमने इसके लिए प्रधान सचिव महोदय को लिख के भी दिया कि आप मुझे अनुकंपा पे जो है डेंटल सर्जन का ही नौकरी दे दें, वो भी जिस माध्यम से दें, रेगुलर दें चाहे कॉन्ट्रैक्ट पे दें। और जो अनुकंपा समिति का यहाँ प्रावधान है वो क्लास थ्री का प्रावधान है, उसमें क्लास थ्री का ही जॉब मिल मिलना है। सोचें कि क्लास थ्री का जॉब के बारे में हम लोग कुछ क्या करेंगे, उसमें ना हम लोग सही ढंग से क्लास थ्री का जॉब कर सकते हैं, नहीं डेंटल सर्जन का जॉब कर सकते हैं, तो ऐसा नौकरी हम लोग क्या करें। लेकिन
अंत में सरकार को क्या कहेंगे?
सरकार से विनम्र निवेदन है कि हमारी माँ का पेंशन और फादर का पचास लाख रुपया और हम दो भाई और प्लस बहत्तर डेंटल डॉक्टर जो आज के डेट पे भुखमरी के शिकार पे बैठे हुए हैं, उन्हें के बारे में कुछ उचित सोच करके कर दें।
माँ जी, सबसे अंत में आप ये बताइए कि सरकार से क्या चाहते हैं, क्या मांग है आपकी?
सरकार से मुझे यही मांग है कि केंद्र सरकार जो मतलब कि कहे हैं कि पचास लाख रुपया मतलब कि न देंगे जो सर्जन अथी में कोरोना काल में डेथ किया है उसके लिए। और मेरा पेंशन अभी तक नहीं शुरू हुआ है, जिसके चलते कि मेरा माली स्थिति बहुत ख़राब है।
तो परिवार की माली स्थिति काफ़ी खराब है। परिवार की मांग है कि जो उनका हक और अधिकार है वह सरकार उन्हें दे, और इसी मांग की मांग आज पूरा परिवार कर रहा है। कैमरामैन सनी के साथ सौरभ कुमार, Patna, News24।